नमस्कार, मैं आपका Top reporter में स्वागत करता हूं। इस वीडियो में मेरे पास आप सभी स्टूडेंट के लिए अच्छी खबर है। ये आर्टिकल में फ़ीस के रेगुलेशन के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन दिया है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। अब ये आर्टिकल में जो है यूजीसी के बारे में, यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन, उन्होंने अभी जो फीस रेगुलेशन के बारे में यहाँ कुछ हिंट दिया है और ऐसा लिखा है कि अब जो डीम्ड यूनिवर्सिटी जो है वह खुद की फ़ीस अपने हिसाब से इंक्रीज़ नहीं कर पाएगी। यहाँ पर आप सभी स्टूडेंट को पता ही होगा कि हर साल जो है डीम्ड यूनिवर्सिटी रहती है वो अपनी फ़ीस अपने हिसाब से इंक्रीज़ करती है, फ़ीस हाइक करती रहती है और एंडिंग में उसी की वजह से स्टूडेंट को, पेरेंट्स को ज़्यादा फीस देनी पड़ती है इस कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए। तो अब जो है यूजीसी ने एक नया रूल्स एंड रेगुलेशन पब्लिश किया है और ये रूल्स एंड रेगुलेशन में ऐसा लिखा है कि अपने हिसाब से डीम्ड यूनिवर्सिटी फीस इंक्रीज़ नहीं कर पाएगी। देख लेते हैं यह आर्टिकल में क्या डिटेल दी हुई है। Deemed university including those offering engineering and medical courses can no longer jack up fee or prescribe fee on their own. The University Grant Commission Regulation 2019 released on Wednesday say no longer deemed university can collect fee more than that what has been prescribed by the committee constituted as per the new regulation. यानी अभी रिसेंटली जो इस वीक नए रेगुलेशन पब्लिश हुए हैं, ये जो रेगुलेशन है इसके हिसाब से कमेटी बनाई जाएगी, फीस रेगुलेशन कमेटी। यह कमेटी जो है हर कॉलेज की फ़ीस डिसाइड करेगी और ये जो फीस रहती है इससे ज़्यादा कोई भी डीम्ड यूनिवर्सिटी स्टूडेंट या पेरेंट्स से मांग नहीं सकती। और इसका मतलब यह होगा कि हर साल फीस जो है अपने हिसाब से कॉलेज इंक्रीज़ नहीं कर पाएगी और फीस रेगुलेटरी रहेगी, यानी फ़ीस जो है इंक्रीज़ नहीं हो पाएगी। और यही अच्छी खबर मुझे आप सभी स्टूडेंट के साथ शेयर करनी थी। तो ये वीडियो हम यहीं समाप्त करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो और ऐसे ही वीडियो और देखना चाहते हो तो नीचे जो सब्सक्राइब का बटन है, लाइक का बटन है, साथ ही नोटिफिकेशन का बटन है, उन्हें दबाना ना भूलिए। धन्यवाद।